हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी? मैं विक्रम और साइंस सीरीज के तेरहवें नंबर के लेक्चर में हम यहाँ पहुंच चुके हैं। आज हम तेरहवें नंबर के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं तापमान। जैसा कि आप देख भी पा रहे हो, जिस टॉपिक को हम आज डिस्कस करने वाले हैं वो है तापमान। टेम्परेचर से रिलेटिव जितने भी आगामी एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, पीछे परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन हैं, उन सभी क्वेश्चनों को मैं आपको आज यहाँ इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करवाने वाला हूं। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने पीछे वाले पार्टों को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट को विजिट करके आप उन सभी टॉपिकों को भी आप वन बाय वन करके देखें, जिससे कि जुड़ाव की जो सभी बातें हैं वो आप अच्छे वे में समझ सकें। और दोस्तों, यदि आपको सामान्य विज्ञान से संपूर्ण या टॉपिक से रिलेटिव यदि आपको पीडीएफ प्राप्त करनी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पीडीएफ का लिंक दिया गया है, आप वहां से सामान्य विज्ञान का संपूर्ण मटेरियल प्राप्त कर सकते हैं। और यह नोट्स आपके बहुत ही उपयोगी साबित होने वाले हैं आगामी जिस भी आप एग्जाम में बैठने वाले हो। इस नोट्सों में आपको सभी टॉपिक क्रम टू क्रम मिलने वाले हैं और सभी क्वेश्चनों को जो मॉडरेट क्वेश्चन है उनको उन नोट्सों में शामिल किया गया है। तो एक बार आप भी उन नोट्सों को प्राप्त करें। हजारों स्टूडेंटों ने हजारों स्टूडेंटों ने उन नोट्सों को प्राप्त कर चुके हैं, तो आप क्यों चूकते हो? आप भी एक बार उन नोट्सों को प्राप्त करें। चलिए दोस्तों, टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। टॉपिक को हम डिस्कस करने वाले हैं, बहुत ही इजी वे में डिस्कस करने वाले हैं, तो आप मेरे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं वो तो आप जान ही चुके हैं कि हम डिस्कस करने वाले हैं तापमान या टेम्परेचर को डिस्कस करने वाले हैं। चले तो इसका एक नंबर का जो क्वेश्चन है, प्यारा सा जो क्वेश्चन है, उसकी ओर हम बढ़ते हैं। यहां से इसका एक नंबर का क्वेश्चन आपको दिखाई भी दे रहा है कि निम्न में से तापमान का मात्रक नहीं है। हमारे पास जो ऑप्शन दिए गए हैं उन ऑप्शनों में हमें यहां से बताना था कि दिए गए जो ऑप्शन है उन ऑप्शनों में तापमान का मात्रक कौन सा नहीं है। तापमान का मात्रक पूछे आपको, आपको यूनिट यहां पूछ सकता है, यूनिट के बारे में भी आपको दिया जा सकता है, तो आप वहां घबराएं नहीं, मात्रक यूनिट दोनों एक ही बात है। तो मात्रक नहीं है, नहीं वाला बताना था। देखो दैनिक दैनिक जीवन में आपने ऐसे सुना होगा, सेंटीग्रेड का आपने नाम सुना होगा, फारेनहाइट का भी आपने नाम सुना होगा, और एक आपने नाम सुना होगा kelvin का। होने को तो एक तापमान की एक और इकाई आती है जिसे हम र्यूमर कहते हैं, वो हमारे यहाँ काम में नहीं आने वाली है। तो सेंटीग्रेड, फारेनहाइट और kelvin ये तीनों जो होते हैं वो तापमान के मात्रक होते हैं। और ये देखो लास्ट ईयर जो ग्रुप डी के पेपर लगे थे वहां ये क्वेश्चन आपको पूछा गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगामी एग्जाम में भी आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। तो इन सभी क्वेश्चनों को आप बगैर स्किप किए हुए आप अंत तक देखते चलिएगा।
तो तापमान का मात्रक कौन सा नहीं है? देखो फारेनहाइट भी तापमान का मात्रक होता है, सेल्सियस या सेंटीग्रेड ये भी तापमान का मात्रक होता है, और kelvin भी तापमान का मात्रक होता है। लेकिन kelvin में एक विशेष बात होती है, क्या कि जो तापमान के जो मात्रक होते हैं kelvin, इस kelvin को कभी भी डिग्री में व्यक्त हम नहीं करते हैं। कभी भी आपने ऐसे नहीं देखा होगा कि kelvin के ऊपर डिग्री हुई, डिग्री लगी हुई हो, लेकिन सेंटीग्रेड के ऊपर डिग्री लगाते हैं, फारेनहाइट के ऊपर भी डिग्री लगाते हैं, लेकिन kelvin के ऊपर कभी भी हम डिग्री नहीं लगाते हैं। और दूसरी बात, जो तापमान का ऐसा ही मात्रक होता है, ऐसा ही यूनिट होती है, वो होती है कौन सी? kelvin. यदि क्वेश्चंस में आपको ऐसे पूछा जाता कि तापमान की एसआई यूनिट कितनी होती है, तो तापमान की एसआई यूनिट कितनी होती है, सॉरी, तापमान की एसआई यूनिट क्या होती है? kelvin होती है। बाकी होने को तो फारेनहाइट भी तापमान की इकाई होती है, सेल्सियस या सेंटीग्रेड भी होती है और kelvin भी होती है, ये आप यहां से जान चुके हैं। लेकिन जो पास्कल है, जैसा आप देख पा रहे हो यहां पास्कल, ये पास्कल इकाई होती है किसकी? दाब की। तो यहां से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि पास्कल किसकी इकाई होती है, तो पास्कल किसकी इकाई होती है? दाब की इकाई होती है। किसकी? दाब की इकाई होती है। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ ही चुका है और आप बहुत अच्छे वे में इसको पढ़ पा रहे होंगे। दोस्तों यदि टॉपिक से रिलेटिव अभी तक आपने पीडीएफ को नहीं प्राप्त किया है तो प्लीज दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा और वहां पीडीएफ का जो लिंक दिया गया है वहां सभी टॉपिकों के आप नोट्स प्राप्त कर सकते हो एक साथ। चलिए तो अब हम डिस्कस करते हैं यहां से तापमान का ऐसा ही मात्रक क्या होता है। जैसे हमने पीछे के क्वेश्चन में ही डिस्कस किया था कि यदि आपको क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाता है कि तापमान का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, तो तापमान का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? kelvin होता है। तो देखो ये दिल्ली पुलिस के क्वेश्चन में यहां से, दिल्ली पुलिस के पेपरों में यहां से क्वेश्चन पूछा गया था। देखो सभी को जितने भी टॉपिक मैं आपको लेकर चलने वाला हूं, जितने भी टॉपिक मैं आपको यहां से डिस्कस करवाने वाला हूं, सभी टॉपिकों में मॉडरेट क्वेश्चनों के साथ मैं आपको हल करवाऊंगा। और रोजाना आप 10 बजे इसी प्रकार मेरे साथ जुड़ जाइएगा क्लास में, और साइंस जिससे कि आपकी थोड़ी मजबूत हो सके। आगामी एग्जाम्स होगी जिसमें साइंस सिलेबस में वहां आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। रोजाना वीडियो में अंत तक बने रहिएगा आप, और आपकी आंसर शीट भी आप इस वीडियो के अंत तक आप चेक करें कि आपके इस वीडियो में कितने परसेंट सही हुए हैं। रोजाना हम 20 से 30 क्वेश्चनों को यहां से डिस्कस करते हैं, तो आप खुद भी इस चीज को लगा सकते हैं कि आपने कितने क्वेश्चनों का सही से जवाब दिया है। चलिए तो दो नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें बताना था कि तापमान का ऐसा ही मात्रक कौन सा है। दिल्ली पुलिस के पेपर में यहां से क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो ऐसा ही मात्रक यदि पूछा जाए तो क्या बताओगे? ऐसा ही मात्रक होता है क्या? kelvin. होने को तो देखो सेल्सियस और फारेनहाइट ये भी तापमान के ही मात्रक होते हैं, लेकिन ऐसा ही यूनिट या ऐसा ही मात्रक के बारे में पूछे तो हमें किसको बताना है? kelvin को यहां से बताना है। तो सही जवाब होता दूसरे नंबर का क्वेश्चन का सी यहां से सही जवाब होता। लेकिन देखो यहां कैंडेला दिया हुआ है, कैंडेला किसका होता है ये आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं मेरे को फटाक से कि कैंडेला किसकी यूनिट होती है।
कैंडेला किसकी यूनिट होती है? चलिए तो जल्दी बताइएगा, देखें कमेंट बॉक्स में लिखें आप इसको कि कैंडेला किसकी यूनिट होती है। देखो कई स्टूडेंट्स का सही जवाब कमेंट बॉक्स में भी लिख रहे हैं कि कैंडेला किसकी यूनिट होती है। एक होती है वेबर, वेबर, और एक होती है कैंडेला, एक होती है टेस्ला। इन सभी का आप पता रखें क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, परीक्षाओं में यह बहुत बार छप चुकी हैं। आगामी जिस भी पेपर में आप बैठने वाले हो वहां भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कैंडेला किसकी होती है, वेबर किसकी होती है, टेस्ला किसकी होती है। कैंडेला तो जो होती है वो होती है किसकी, ज्योति तीव्रता की। कई स्टूडेंटों ने कमेंट बॉक्स में भी लिख चुके हैं इस बात को कि ज्योति तीव्रता की जो इकाई होती है वो कौन सी होती है, कैंडेला होती है। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, एसआई पद्धति में ताप का मूल मात्रक क्या है। देखो पीछे वाला क्वेश्चन भी इसी प्रकार से था, पीछे वाले क्वेश्चन को भी हमने डिस्कस किया है, वो भी ऐसा ही है, लेकिन परीक्षा में पूछने का तरीका अलग-अलग था, इसलिए मैंने आपको ये दोनों क्वेश्चन यहाँ हल, हल करवाने के लिए लेके आया हूं। तो तापमान का ऐसा ही मूल मात्रक यदि पूछे जाए, पूछा जाएगा तो आपको क्या बताना है, kelvin बताना है। सही जवाब हमारा यहां से क्या होता, बी यहां से सही जवाब होता। जेल प्रहरी के पेपर में, राजस्थान जेल प्रहरी के पेपर में यहां से एक क्वेश्चन पूछा गया था, जबकि पीछे वाला क्वेश्चन दिल्ली पुलिस के पेपर में पूछा गया था। तो दोस्तों आप घबराए नहीं, सभी टॉपिकों को मैं मॉडरेट क्वेश्चनों के साथ आपको हल करवाने वाला हूं, बशर्ते सिर्फ आप दस बजे मेरे साथ क्लास में जुड़ जाएगा। और दोस्तों यदि आप टेलीग्राम को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें, क्योंकि वहां रोजाना क्यूज होती हैं, उनको भी आप वहां से लगा सकते हैं। तो तीसरे नंबर का सही जवाब यहां से क्या होता, बी यहां से सही जवाब होता। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रखा है कि तापमान को किसी विशिष्ट डिग्री में व्यवस्थित करने के लिए प्रयुक्त होने वाला उपकरण कहलाता है। किसी भी तापमान को डिग्री में व्यवस्थित करने के लिए जो उपकरण हम काम में लेते हैं वो उपकरण कौन सा होता है, वो हमें यहां से बताना था। तो देखो सभी ऑप्शनों को लेके चलता हूं मैं यहाँ। थर्मोस्टेट, थर्मोस्टेट तो हम उसको कहते हैं जो तापमान को बैलेंस बनाए रखता है, जैसे फ्रिज में लगा हुआ रहता है थर्मोस्टेट, जो तापमान को बैलेंस एक नियत स्थान पे उसका मान बनाए रखता है। जबकि जो थर्मामीटर होता है, जैसे आप कभी बुखार का शिकायत हुई होगी आपके, ऐसा हो नहीं, लेकिन कभी बाय the way आपके बुखार की शिकायत रही होगी तो डॉक्टर ने आपके शरीर का टेम्परेचर जिस उपकरण से मापा था, जो पेंसिल के समान था, उसमें ऊपर रीडिंग लिख के आ रही थी कि कितना सेंटीग्रेड है, कितना फारेनहाइट है, तो उस यंत्र को कहते हैं हम थर्मामीटर, जो तापमान मापने के लिए उपयुक्त होता है। जबकि पायरोमीटर, पायरोमीटर उस अवस्था को कहते हैं जहां तापमान की बहुत ऊंचा मान हो, यदि तापमान का ऊंची, यदि कहीं आपको दिया हुआ है बहुत अधिक मान यदि तापमान का दिया गया है तो उसको मापते हैं किसमें, पायरोमीटर में। और थर्मामीटर एक ऐसा यंत्र होता है जिसे हम तापमान की रीडिंग लेते हैं। तो चौथे नंबर का सही जवाब होता है यहां से क्या, बी, यहां से आप सही जवाब तक पहुंच पाते हैं। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, शून्य डिग्री सेंटीग्रेड कितने डिग्री फारेनहाइट के बराबर होता है? ये देखो रेलवे की ntpc की जो परीक्षा थी वहां ये क्वेश्चन आपको पूछा गया था। तो क्वेश्चन को समझने का आप प्रयास करें, क्वेश्चन में क्या कह रखा है। क्वेश्चन में कह रखा है कि देखो जैसे आपने आपको यदि आप मेरे साथ लेक्चर में शुरू से बने हुए हैं तो आपको इस चीज का ज्ञान हो चुका है कि सेंटीग्रेड भी तापमान की इकाई होती है, फारेनहाइट भी तापमान की इकाई होती है और kelvin भी तापमान की इकाई होती है। कई बार आपको ऐसे देता है कि 10 डिग्री सेंटीग्रेड मेरे पास मान है, इसको फारेनहाइट में बदल के बताओ। यदि आपको कहीं ऐसे दे दे कि फारेनहाइट में दे दे, फारेनहाइट में आपको मान दिया जाए कि 10 डिग्री फारेनहाइट मेरे पास कोई मान है, आप इसको सेंटीग्रेड में बदल के बताओ, तो आप बहुत ही आसान तरीके से इसको बदल के बता सकते हैं। सिर्फ क्वेश्चन में हमें यहां से पूछा था कि शून्य डिग्री, शून्य डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का जो मान है वो फारेनहाइट में किसके बराबर होता है। तो ये देखें आप यहां से कि हम जीरो डिग्री सेंटीग्रेड को फारेनहाइट में कैसे बदलें। चले तो आप यहां से देखें कि हम जीरो डिग्री सेंटीग्रेड को फारेनहाइट में कैसे बदल सकते हैं। यदि आपको कोई भी मान दिया गया है, आपको सेंटीग्रेड में दिया गया है, kelvin में दिया गया है, फारेनहाइट में दिया गया है, तो एक इकाई को दूसरी इकाई में आसान तरीके से ही बदल सकते हैं। आपको बदलने के लिए क्या चाहिएगा? आपको बदलने के लिए आपको मालूम होना चाहिए कि सी बटा पांच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, बत्तीस बटा नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पांच। ये चीज आपको आगी, ये चीज जब आपको आएगी तभी आप बता पाओगे कि किसी भी सेंटीग्रेड को मान को हम kelvin में कैसे बदल सकते हैं, फारेनहाइट को kelvin में कैसे बदल सकते हैं। यहां एक दूसरे को बदला जा सकता है, फारेनहाइट को सेंटीग्रेड में बदला जा सकता है और सेंटीग्रेड को फारेनहाइट में बदल सकते हैं, फारेनहाइट को kelvin में भी बदल सकते हैं और kelvin को फारेनहाइट में बदल सकते हैं। क्वेश्चन में हमें सिर्फ ये पूछा कि शून्य डिग्री सेंटीग्रेड, शून्य डिग्री सेंटीग्रेड कितने डिग्री फारेनहाइट के बराबर होता है। तो आपको दिया गया क्या है, पहले तो आप वो लिखें। आपको सेंटीग्रेड में मान दिया गया है कितना, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, और पूछा किसमें, फारेनहाइट में पूछा। तो अब हमें किसमें किस, किस किस में संबंध चाहिए, सेंटीग्रेड और फारेनहाइट में संबंध चाहिए। इन दोनों में संबंध कहां दिया गया है, यहां दिया गया, इसको उठाइए आप, सी बटा पांच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, ये संबंध है। अब आपको सेंटीग्रेड में कितना मान दिया गया है, सेंटीग्रेड में आपको मान दिया गया है यहां से कितना, जीरो डिग्री, तो कितना दिया गया है, जीरो डिग्री दिया गया है।
तो अब बताते हैं हम, अब इसको हल भी कर सकते हैं क्योंकि फ़ारेनहाइट को हमें अकेला करना होगा। किसी भी पर्सन में जिस चीज को हमें ज्ञात करना होता है उसे हम अकेला छोड़ना पड़ता है। फ़ारेनहाइट को अकेला करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो हम जीरो में पांच का भाग लगाते हैं तो यहां तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो यहां तो क्या बन गया हमारे पास, जीरो बन गया, यहां तो जीरो बन गया। अब ये नौ इस जीरो से आके गुना होगा, कोई भी संख्या यदि जीरो से गुना होती है तो जीरो ही आता है, तो इसका मान भी कितना हो गया, यहां से जीरो हो गया। तो हमारे पास क्या बन गया, जीरो बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ तो चला गया, सिर्फ माइनस का बत्तीस बचा है। इस माइनस के बत्तीस को भी आप दूसरे पक्ष में पहुंचाओ तो एफ बराबर कितना बच जाएगा हमारे पास, बत्तीस बच जाएगा। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट में बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होता है। या आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट भी आप पता रख सकते हैं। डायरेक्ट कहां से पता रखोगे, देखो इधर से देखें आप कि यदि आपको सेंटीग्रेड वाला जीरो डिग्री सेंटीग्रेड या फ़ारेनहाइट वाला पूछा तो आपको यहां से डायरेक्ट कैसे बताना है, या आप हल भी कर सकते हो। हल कैसे कर सकते हो ये आपको संबंध इनमें पता होना आवश्यक होता है। देखो जीरो डिग्री जो सेंटीग्रेड होता है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होता है और ये दोनों के दोनों मान दो सौ तिहत्तर kelvin के बराबर होते हैं। आपको कहीं ऐसा पूछा जाए कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड kelvin में किसके बराबर होता है, तो kelvin में दो सौ तिहत्तर के बराबर होता है। ये तीनों के तीनों मान आपस में बराबर का योगदान रखते हैं। बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट kelvin में यदि बराबर पूछे तो दो सौ तिहत्तर kelvin के बराबर होता है और बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट सेंटीग्रेड में पूछे तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होता है। तो ऐसा आप यहां से डायरेक्ट भी सीख सकते हैं या आप निकालना भी सीखें। मैं आपको पहली वरीयता आपको निकालनी आनी चाहिए क्योंकि आपको जीरो के अलावा कोई अन्य मान भी तो आ सकता है, उनको आप कैसे निकालोगे जब आपको ये संबंध पता होगा। तो इसका तो सही जवाब होता क्वेश्चन का फिफ्थ नंबर का सही जवाब होता यहां से कौन सा, डी यहां से सही जवाब होता। चलिए तो हंसते मुस्कुराते ही नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन आ चुका है बोर्ड पे कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान का मान फ़ारेनहाइट में फ़ारेनहाइट पैमाने पर क्या होता है। राजस्थान पुलिस 2010 में ये क्वेश्चन यहां से पूछा गया था। तो आप यदि टॉपिक में आप मेरे साथ शुरू से बने हुए होंगे तो आप इस चीज को सीख पा रहे होंगे कि हम जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से हम kelvin में कैसे बदलें या kelvin को फ़ारेनहाइट में कैसे बदलें, एक इकाई दूसरी इकाई में किस प्रकार से बदल रही है वो आप यहां से देख भी पा रहे होंगे। और दोस्तों टॉपिक से रिलेटिव यदि आपने अभी तक पीडीएफ को प्राप्त नहीं किया है तो पीडीएफ को एक बार पहले प्राप्त करें। पीडीएफ आपको कहां से प्राप्त करनी होगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पीडीएफ का लिंक दिया गया है उससे आप वहां प्राप्त करें। और दोस्तों रोजाना दस बजे वाली क्लास में आप इसी प्रकार मेरे साथ जुड़ जाइएगा और हम एक नई ऊर्जा के साथ और नए टॉपिकों को हम इसी प्रकार यहां से डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो पीछे वाले क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया था कि डायरेक्ट यदि आप पता रख सको तो डायरेक्ट भी पता रख सकते हो कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड बत्तीस डिग्री फारेनहाइट के बराबर होता है और ये दोनों ही मान दो सौ तिहत्तर kelvin के बराबर भी होते हैं। लेकिन हम निकाल भी सकते हैं। निकाल कैसे सकते हैं? हमें यदि आपको यदि आपको यहां से निकालना होगा तो निकालने के लिए संबंध पता हो, सी बटा पांच एफ माइनस बत्तीस बटा नौ के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पांच। ये जब संबंध आपको पता होगा तो आप किसी भी इकाई को एक दूसरी इकाइयों में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब जो आपको दिया गया है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड यहां दिया गया है तो सेंटीग्रेड की जगह आपको क्या रखना होगा, यहां से जीरो रखना होगा। फिर आप जीरो में पांच का भाग दोगे तो क्या आएगा, यहां से जीरो बन जाएगा। यहाँ टोटल संख्या कितनी हो गई, जीरो हो गई। फिर ये जो नौ है ये भी किससे जाके गुना हुआ, जीरो से जाके गुना हुआ, तो कितना बन गया, ये भी यहां से कितना बन गया, जीरो बन गया। तो जीरो बराबर एफ माइनस बत्तीस बच गया हमारे पास। फिर ये जो माइनस का जो बत्तीस है उसको दूसरे पक्ष में पहुंचाओ तभी तो हमें फारेनहाइट का मान प्राप्त होगा। किसी भी इकाई को यदि आप प्राप्त करना चाह रहे हो, बदलना चाह रहे हो, तो जिस इकाई में आप बदलना चाह रहे हो अंत में वो इकाई हमेशा अकेली होनी आवश्यक होती है, तभी हमारे पास उसका सही जवाब आता है। या फारेनहाइट को अकेला करेंगे, फारेनहाइट को अकेला करेंगे तो एफ बराबर इधर कितना हो गया बत्तीस, क्योंकि माइनस का यदि दूसरे पक्ष में जाता है तो वो प्लस में हो जाता है। तो यदि आप डायरेक्ट यदि नहीं पता रख सकते तो आप इसको निकाल भी सकते हैं। निकालने के आप निकालने के लिए आपको वो फॉर्मूला यहाँ से पता होना आवश्यक होगा। तो यहां से हमारा सही जवाब होता क्या, सही जवाब होता क्या यहां से ए, यहां से सही जवाब होता कि 32 डिग्री फारेनहाइट 0 डिग्री kelvin centigrade के बराबर होती है। चलिए तो सेवन नंबर का क्वेश्चन स्क्रीन से देख पा रहे होंगे और ये राजस्थान पुलिस 2010 में यहां से क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप इसका सही जवाब बताएं। देखें कि मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है, कौन से ऑप्शन में यहां से हमारा सही जवाब होता। चलिए तो फटाक फटाक से प्रश्नों का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में लिखते चलें। तो आप यहां से बता पाए होंगे कि मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है। यदि हमारे को यहां ऑप्शन में सेंटीग्रेड दे रखा है तो सेंटीग्रेड इकाई वाला ही मनुष्य के शरीर का तापमान बताना था। अब देखो यहां से हमारे को यदि शरीर के मानव शरीर का यदि तापमान यदि कहीं पूछा जाता है तो मानव शरीर का जो तापमान होता है वो तीन इकाइयों में अलग अलग होता है। सेंटीग्रेड में अलग होता है, kelvin में अलग होता है यहां से, और फारेनहाइट में अलग होता है। यदि आपको सेंटीग्रेड में पूछा जाए तो सेंटीग्रेड में आपको बताना है कितना, 36.9 डिग्री सेंटीग्रेड। या तो आपको ये मिल सकता है ऑप्शन में, या आपको यही मिल सकता है सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड ऑप्शन में आपको मिल सकता है। और यदि आपको मानव शरीर का तापमान फारेनहाइट इकाई में यदि पूछा जाता है, फारेनहाइट इकाई में शरीर का तापमान होता है अट्ठानवे पॉइंट छह डिग्री फारेनहाइट आपका यहां से सही जवाब होता।
और यदि kelvin में यदि आपको पूछा जाए तो मनुष्य के शरीर का kelvin में मान होता है कितना? 310 kelvin. कितना होता है? 310 kelvin हमारा यहाँ से सही जवाब होता। लेकिन मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है, ऐसा क्वेश्चन राजस्थान पुलिस में पूछा गया, तब हमारा यहाँ से सही जवाब कौन सा होता? सही जवाब हमारे को इन तीनों मानों में से कोई सा एक मिला हुआ होगा। तो कौन सा है देखो, अट्ठानवे पॉइंट छह, तो लेकिन अट्ठानवे पॉइंट छह तो है लेकिन सेंटीग्रेड है, तो ये तो इस कारण गलत होता। अधिकतर स्टूडेंट इसका जल्दबाजी में डी ऑप्शन लगा के इसका गलत करके आए थे ऑप्शन को। तो यहाँ 36.9 डिग्री सेंटीग्रेड है, यहाँ हमें फारेनहाइट में मान बताना होगा अट्ठानवे पॉइंट छह, सेंटीग्रेड में तो कितना होता है 36.9 या कितना होगा 37 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होता है। ऐसा आपको बी ऑप्शन में मिल पा रहा था, तो हमारा यहाँ से सही जवाब होता कौन सा, बी यहाँ से सही जवाब होता। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे और आप देख पा रहे हो जेल प्रहरी के पेपर में यहां से क्वेश्चन पूछा गया था कि 10 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान का 10 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान का मान फारेनहाइट पैमाने पर क्या होता है। फारेनहाइट पैमाने में हमें बदल के बताना था। तो देखो आपने अब तक सीखा होगा इस बात को कि सेंटीग्रेड से फारेनहाइट में हम किस प्रकार से बदलते हैं। देखो आपने मेरे साथ लेक्चर में शुरू से बना हुआ होगा, तो हमने सीखा है यहां से सी बटा पांच एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, बत्तीस बटा नौ और के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पांच। इसके आधार पर हम किसी भी इकाई को उसकी दूसरी इकाई में बदल सकते हैं। अब क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ, सबसे पहले तो आपको नोट करना कि क्वेश्चन में हमें दे क्या रखा है। सेंटीग्रेड में दे रखा है, कितना मान दे रखा है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड दे रखा है। पूछा किसमें है, फारेनहाइट में पूछा है, तो एफ में यानी कि फारेनहाइट में हमें ज्ञात करना है। मतलब इन दोनों का जो संबंध होगा उसको हटाना होगा। दोनों का संबंध दिया गया है सी बटा पांच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, इन दोनों इकाइयों को बदलने का ये इसका सिस्टम होता है। फिर देखो सेंटीग्रेड में कितना दिया हुआ है 10, तो जहां सेंटीग्रेड का मान है वहां आप 10 रखें, तो यहां सबसे पहले 10 रखते हैं। अब देखो 10 में 5 का भाग लगाते तो कितना आता, ये 2 आता, तो 2 बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ होता है यहां से। अब ये 9 भी यहां दो के दो के पास जाके गुणा होगा, दो के पास जाके गुणा होगा तो कितना बनेगा, 18 बनेगा, और एफ माइनस कितना बनेगा, 32 बनेगा। फिर ये जो माइनस का जो 32 है उसको भी आप दूसरे पक्ष में लेके जाओ, तो दूसरे पक्ष में लेके जाओगे तो माइनस की चीज किस में हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी। 32 किसका हो जाएगा, प्लस का, और एफ क्या हो जाएगा, अकेला हो जाएगा। तो हमारे पास ये इसका सही जवाब होता। और 18 में 32 यदि आप जोड़ते हो तो कितना होता है, 50 होता है। 50 डिग्री फारेनहाइट बराबर होता है किसके, 10 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होता है। तो यहाँ से हमारा सही जवाब होता एट नंबर के क्वेश्चन का ए यहाँ से सही जवाब होता। ऐसे ही प्यारे प्यारे क्वेश्चनों को हम आगे भी डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप नहीं करें, अपने दोस्तों को शेयर नहीं किया है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें, और हमारा काम यदि आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर ही सकते हैं, अन्यथा आप तो मजे से यहाँ पढ़िएगा। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है 25 डिग्री सेंटीग्रेड फारेनहाइट स्केल पर कितने डिग्री के बराबर होता है। स्टेनो की एग्जाम में यहां से 2019 में पूछा था। अब देखो दिया हुआ क्या है हमें, हमें दिया हुआ है सेंटीग्रेड में कितना दिया हुआ है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड मान दिया हुआ है, और पूछा किसमें है, फारेनहाइट में बदल के बताना है। तो सेंटीग्रेड और फारेनहाइट वाला संबंध हमें उठाना था, तो हम उठाएंगे क्या, अब तक तो आपको याद ही हो चुका हो चुका होगा कि सेंटीग्रेड और फारेनहाइट में संबंध कैसा होता है, उसका तो आप निकाल ही चुके होंगे। चलिए तो बदल के बताएं, देखिए आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखें कि 25 डिग्री सेल्सियस फारेनहाइट तापमान पर कितने डिग्री के बराबर होगा। सही जवाब आप यहां से क्या लगा पाते, चलिए तो फटाक से बताइएगा। देखो कई स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में अपना सही जवाब भी मेंशन कर पाते हैं और ये रोजाना मेरे साथ इसी क्लास में जुड़े रहते हैं। तो आ, यदि आप भी चैनल पे आज नए हैं तो रोजाना 10 बजे वाली क्लास में आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा और साइंस को बिल्कुल ही आसान वे पे आप समझे यहां से। चलिए तो अब डिस्कस करते हैं। देखो एफ फारेनहाइट में निकालना था, तो फारेनहाइट और सेंटीग्रेड का संबंध क्या होता है, सी बटा पांच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ होता है। दिया हुआ है क्या है, सेंटीग्रेड में दिया हुआ है, तो सी की जगह तो कितना रखते हैं हम यहां से, पांच रखते, तो सी की जगह पच्चीस रखते हैं। जैसे ही हम सी की जगह पच्चीस रखते हैं तो अब पर्सन हमारे पास हल होने लग गया है, तो पच्चीस पांच से करता है कितनी बार, पांच पांच बार करता है, और ये नौ भी पांच के पास जाके गुणा होगा तो कितना बनेगा, पैंतालीस, नौ पंजे पैंतालीस बराबर एफ माइनस बत्तीस होगा यहां से। अब देखो ये माइनस में बत्तीस है, ये दूसरे पक्ष में जाएगा तो दूसरे पक्ष में जाने पर क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, तो 45 प्लस बत्तीस बराबर एफ, और 45 में आप 32 जोड़ ही सकते हो, कितना आएगा, 77 आपका यहां से सही जवाब होगा कि 25 डिग्री सेल्सियस का जो मान होगा वो फारेनहाइट में कितने के बराबर होगा, 77 डिग्री फारेनहाइट के बराबर होगा। यहां से सही जवाब होता 9 नंबर का ए, यहां से सही जवाब होता। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा प्यारा सा क्वेश्चन आ चुका है। अब हमें यहां से बताना था कि 14 डिग्री फारेनहाइट, पर्सन को थोड़ा सही से पढ़ें, 14 डिग्री फारेनहाइट कितने डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होता है। अब हमें पर्सन में दिया हुआ क्या है, देखो पर्सन में दिया हुआ है क्या है, फारेनहाइट, और फारेनहाइट में कितना दिया हुआ है, 14 दिया हुआ है। किसमें पूछा, सेंटीग्रेड में हमें बताना था, सेंटीग्रेड में हमें बताना था। तो सेंटीग्रेड और फारेनहाइट का संबंध क्या होता है, सी बटा पांच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ और के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पांच, ये तीनों का संबंध होता है। किन्हीं दो का आपको निकालना होता है। अब यहां दो हमें चाहिए, किसका, सेंटीग्रेड और फारेनहाइट, इन दोनों को उठाते हैं, हमारे को kelvin वाले से कोई मतलब ही नहीं था यहां से कि kelvin वाला हम यहाँ से पता रख पाते। लेकिन यदि आप पता रखोगे तो आगामी जैसे मान लो परीक्षाएं होगी उसमें kelvin में बदला लिया, वहां आपकी दिक्कत हो सकती है। तो आप इस चीज को याद रखें, जिसका आप निकलवाए आपसे वो उसका संबंध वहां से उठा सकते हैं। अब देखो फारेनहाइट में कितना दिया हुआ है, चौदह, तो ऐप जहां लिखा हुआ है वहां तो कितना लिखते, वहां तो हम मेंशन कर पाते कितना, चौदह, और चौदह में से बत्तीस कम करते। जब आप चौदह में से बत्तीस कम करते हो तो माइनस में मान आने वाला है, तो आप बत्तीस में से चौदह कर लो फिर उसको माइनस कर देना। बत्तीस में से आप चौदह कम करते हो तो कितना आएगा आपके पास, कितना आता है आपके पास, तो बत्तीस में दस कम करिएगा बाईस, बाईस में चार और कम करिएगा कितना, अट्ठारह। तो देखो सी बटा पांच बराबर, लेकिन वो माइनस का आने वाला है, माइनस का अट्ठारह आने वाला है क्योंकि हमने चौदह में से माइनस बत्तीस कम किया है, और नीचे कितना नौ, लेकिन ये अट्ठारह नौ से कटता है कितना, माइनस के दो बार कटता है, और ये पांच इस माइनस दो से जाके गुणा होगा, सी बराबर माइनस का दो पांच से गुणा होगा तो कितना आएगा, दस होगा माइनस का। तो अब देखो यहां से हमारा सही जवाब होता माइनस का दस, यानी कि डी ऑप्शन यहां से हमारा सही जवाब होता। तो आप सेंटीग्रेड को फारेनहाइट में और फारेनहाइट को सेंटीग्रेड में भी बदल पाए होंगे। चलिए तो इसका सही जवाब भी आप बता पाए होंगे। दोस्तों टॉपिक से रिलेटिव पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स का सहारा लेना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का लिंक दिया गया है, उसमें इसी प्रकार के मॉडरेट क्वेश्चनों को समाहित किया हुआ है, तो आप चूके नहीं, उस पीडीएफ को एक बार वहां से आप प्राप्त करें। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इलेवन नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें पूछा अड़सठ डिग्री फारेनहाइट, अड़सठ डिग्री जो फारेनहाइट है उसको सेंटीग्रेड पैमाने में बदल के बताना था। तो अड़सठ डिग्री फारेनहाइट को सेंटीग्रेड सेंटीग्रेड में कैसे बदल पाते हैं? यदि आप मेरे साथ लेक्चर में शुरू से बने हुए होंगे तो आप इसका जवाब भी सही से कमेंट बॉक्स में लिख पा रहे होंगे। चलिए तो यदि आप आज ही अभी इसी क्वेश्चन में ज्वाइन हुए हो तो दोबारा से सीखें। किसी भी सेंटीग्रेड वाले मान को यदि फारेनहाइट में बदलना होता है तो उन दोनों का संबंध होता है सी बटा पांच एफ माइनस बत्तीस बटा नौ होता है। फिर हमें क्वेश्चन में नोट करना है कि क्वेश्चन में हमें दिया गया क्या है, अड़सठ डिग्री फारेनहाइट यानी कि एफ का मान दिया गया है कितना, अड़सठ, और सी वाला मान हमें यहां से बताना था। तो एफ जहां लिखा हुआ वहां तो कितना लिखते, अड़सठ लिखते, सी बटा पांच बराबर अड़सठ माइनस बत्तीस बटा नौ। यदि आप अड़सठ में बत्तीस कम करते हो तो आपके पास बचता है कितना, छत्तीस बचता है। सी बटा पांच बराबर छत्तीस बटा नौ। यहां तक किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत नहीं हो पा रही होगी। फिर ये छत्तीस भी नौ से करता है, नौ चौक का छत्तीस करता है, चार बार करता है, तो यहां बच गया सी बटा पांच बराबर चार।
फिर ये पांच भी इस चार से जाके गुणा होगा यहां से, तो चार से पांच यदि गुणा होता है तो कितना आता है, चार पंजे बीस, तो सी का मान कितना होगा यहां से बीस होगा। यदि ग्यारहवें का आप सही जवाब बता पाते तो बी कौन से ऑप्शन में लिखा हुआ है, डी ऑप्शन में लिखा हुआ है। ये भी देखो स्टेनो की एग्जाम में दो हज़ार उन्नीस में ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो ये देखो मॉडरेट टॉपिक है, इससे आगामी जिस भी प्रतियोगी परीक्षा में आप बैठने वाले हो वहां से टॉपिक्स में कोई प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। लेकिन जो स्टूडेंट मेरे साथ सभी पार्टों में शुरू से एंड तक बना हुआ होगा तो वो तापमान से कभी प्रश्न गलत नहीं करने वाला है, क्योंकि हमने बहुत ही इजी वे में इसको सीखा है। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा बारहवें नंबर का क्वेश्चन है, भूमि के ऊपरी भाग में गहराई बढ़ने के साथ तापमान में क्रमिक वृद्धि दर लगभग कितना किलोमीटर होती है। देखो ये दिल्ली पुलिस के पेपर में यहां से क्वेश्चन पूछा था, लेकिन यहां से हमें ज्यादा कुछ नहीं सीखना था, डायरेक्ट हम उत्तर की तरफ चलते हैं कि यदि भूमि के ऊपरी भाग से यदि गहराई बढ़ने के साथ तापमान में जो क्रमिक वृद्धि होती है वो कितनी होती है, वो होती है प्रति किलोमीटर कितनी, तीस डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होती है। यदि हम भूमि से नीचे की तरफ चलें तो, तो तापमान में जो क्रमिक जो परिवर्तन होगा, जो वृद्धि दर होगी, वो प्रति किलोमीटर कितनी होगी, तीस डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होगी। चलिए तो आप बारहवें नंबर का सही जवाब बता पाते सी। चलिए तो हंसते मुस्कुराते ही अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन आ चुका है। आईटीबीपी के एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछा गया था कि 12 डिग्री सेंटीग्रेड जल की भौतिक अवस्था क्या होती है। जब पानी 12 डिग्री सेंटीग्रेड अवस्था पर होता है तो पानी की अवस्था क्या होती है। देखो इससे पीछे वाला लेक्चर अभी तक आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट को विजिट करके आप इस पीछे वाला पार्ट भी देखें, क्योंकि वहां मैंने डिस्कस करवाया था कि पदार्थों की कितनी अवस्थाएं होती हैं और कौन-कौन सी अवस्थाएं होती हैं, किस अवस्था में कौन-कौन से गुण होते हैं। तो यदि उस वीडियो को आपने मिस किया है तो पहले आप उस वीडियो को देखें, जिससे कि आप इस क्वेश्चन का भी वहां से सही जवाब बता पाते। तभी मैं आपको बार-बार इस चीज को नोट करवाता हूं कि आप सभी टॉपिकों को क्रम टू क्रम देखते चलें, जिससे कि जुड़ाव की चीजें आपके समझ में आ सकें। जो स्टूडेंट द्रव्य की अवस्थाएं यानी कि मेरा जो इससे पीछे वाला पार्ट है यदि उसमें बना हुआ होगा उसको तो ये क्वेश्चन बताने में कोई दुविधा नहीं हो रही है, क्योंकि उस स्टूडेंट ने मेरे साथ जुड़ के सीखा था कि ठोस अवस्था, द्रव अवस्था और गैस अवस्था का परिवर्तन एक दूसरी अवस्थाओं में तापमान बदलने के साथ होता है। लेकिन ठोस का द्रव में बदलना क्या कहलाता है, गलन कहलाता है, और द्रव का गैस में बदलना क्या कहलाता है, वाष्पन। क्या कहलाता है, वाष्पन कहलाता है।
क्या कहलाता है? वाष्पन कहलाता है या वाष्पोत्सर्जन कह सकते हैं। गैस का द्रव अवस्था में बदलना क्या कहलाता है? संघनन कहलाता है। और द्रव का ठोस में बदलना क्या कहलाता है? हिमांक कहलाता है। लेकिन इनसे जुड़ी हुई बातों को भी हमने वहां से डिस्कस किया था कि वह तापमान जिस पर कोई ठोस द्रव अवस्था में बदलता है उसे गलनांक कहते हैं। उस तापमान को क्या कहते हैं? गलनांक कहते हैं। क्या कहते हैं? गलनांक कहते हैं। और उस तापमान को जिस पर पानी उबलना स्टार्ट हो जाए या पानी गैस में बदल जाए उस तापमान को कहते हैं क्वथनांक बिंदु। क्या कहते हैं? क्वथनांक बिंदु। और पानी का क्वथनांक बिंदु होता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड। और जब धीमांक यानी कि जमना जिसे कहते हैं, द्रव अवस्था का ठोस अवस्था में बदलना आपको क्या कहलाता है? हिमांक कहलाता है। और पानी का हिमांक बिंदु होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर तो पानी ठोस अवस्था में रहता है और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी गैसीय अवस्था में रहता है। लेकिन हमें तो यहां से पूछा 12 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि इन दोनों के बीच वाले जो तापमान का मान बच गया उसमें क्या कौन सी अवस्था में रहने वाला है? वो द्रव अवस्था में रहने वाला है। तो यहां से आपका सही जवाब होता कौन सा? यहां से आपका सही जवाब होता सी, यहां से सही जवाब होता, क्योंकि पानी का क्वथनांक जो बिंदु होता है वो क्वथनांक बिंदु तो पानी का कितना होता है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड। और पानी इसमें कौन सी अवस्था में रहता है? पानी यहां से कौन सी अवस्था में रहता है? गैसीय अवस्था में रहता है। कौन सी अवस्था में? गैसीय अवस्था में रहता है। लेकिन पानी का जो हिमांक बिंदु होता है वो हिमांक बिंदु होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड। इसमें पानी कौन सी अवस्था में रहता है? ठोस अवस्था में रहता है। लेकिन इन दोनों के मान जितने भी बच गए बीच में, वहां पानी कौन सी अवस्था में रहता है? द्रव अवस्था में रहता है। तो आईटीबीपी की एग्जाम में जब ये यहां से क्वेश्चन पूछा गया था तो वहां सही जवाब बताना था हमारे को, क्या सी यहां से सही जवाब बता पाते। चलिए तो हंसते मुस्कुराते ही नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर लेके चलता हूं आपको। अगले क्वेश्चन की जाने की जाने से पहले यदि आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो अपना अपने जो दोस्त हैं उनको लाइक शेयर भी करें। चलिएगा अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। अगला क्वेश्चन है, पानी का हिमांक बिंदु कितना होता है? यदि आप लेक्चर में मेरे साथ शुरू से बने हुए होंगे तो चौदहवें नंबर का क्वेश्चन भी आप सही बता पा रहे होंगे, क्योंकि हमने इससे पीछे डिस्कस किया है कि पानी का हिमांक बिंदु कितना होता है, पानी का जमाव बिंदु कितना होता है। तो पानी का देखो हिमांक बिंदु के बारे में यदि आपसे कहीं पूछा जाता है तो पानी का हिमांक बिंदु होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड। और पानी का यदि क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग यदि पॉइंट पूछा जाए तो बॉइलिंग पॉइंट होता है कितना?
100 डिग्री सेंटीग्रेड। दोनों में से बहुत बार आपको क्वेश्चन देखने को मिला होगा एग्जाम में। आगे आने वाली जो भी एग्जाम होगी वहां भी आपको तापमान से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जो स्टूडेंट मेरे साथ पीडीएफ के साथ वीडियो में बना हुआ है उसको यहां से तापमान में कभी प्रश्न गलत नहीं होने वाला है। और हमारे जो दिया हुआ जो कंटेंट है उसमें हूबहू क्वेश्चन मिलता है। जो सीएचएसएल के पेपर लगे हैं, जो सीजीएल के पेपर लगे हैं दो चार रोज पहले ही, वहां से आप मिलान करके भी देख सकते हैं। हमारे जो नोट्स हैं उसमें हूबहू क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तो एक, एक बार आप भी उस पीडीएफ को प्राप्त करें। चलिए तो यहां से हमारा सही जवाब होता कितना? हिमांक कितना? 0 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन यहां खुशी की बात यह है कि ऑप्शन में 0 डिग्री सेंटीग्रेड नहीं है, लेकिन आपको फारेनहाइट में भी तो पूछ सकता है, क्योंकि 0 डिग्री जो सेंटीग्रेड होता है वो फारेनहाइट में किसके बराबर होता है? 32 डिग्री फारेनहाइट के बराबर होता है। तो या तो किसी पर्सन का जवाब 0 डिग्री सेंटीग्रेड बन रहा है, तो यदि ऑप्शन में 0 डिग्री सेंटीग्रेड नहीं है तो आप फारेनहाइट भी तो लगा सकते हैं, 32 डिग्री फारेनहाइट भी लगा सकते हैं। यदि 32 डिग्री फारेनहाइट भी ऑप्शन में नहीं होगा तो वहां हो सकता है कितना? 373 kelvin, वहां आपका सही जवाब हो सकता है। तो सेंटीग्रेड में ऑप्शन में नहीं था, फारेनहाइट में ऑप्शन में था, तो फारेनहाइट में हम ऑप्शन बताते कौन सा? 32 डिग्री फारेनहाइट पानी का हिमांक बिंदु यानी कि जमाव बिंदु भी कहते हैं इसको। कौन सा बिंदु कहते हैं? जमाव बिंदु भी कहते हैं। ये देखो ntpc के पेपर में यहां से क्वेश्चन पूछा गया था। तो सभी क्वेश्चनों को हम मॉडरेट लेवल से लेके चलने वाले हैं, बशर्ते आप रोजाना मेरे साथ 10 बजे क्लास में जुड़ जाइएगा। चलिए तो आज का जो पार्ट है उस आज के पार्ट का लास्ट क्वेश्चन आ चुका है और इसको डिस्कस करते हैं हम यहां से। परम शून्य तापमान खालिस्तान को दर्शाता है। ये देखो ntpc के पेपर में यहां से क्वेश्चन पूछा गया था। तो सबसे पहले तो हमें यहां से यह मालूम करना था कि परम शून्य तापमान किसे कहते हैं। परम शून्य तापमान किसे कहते हैं? जब तापमान माइनस में 273 चला जाए, यानी कि माइनस दो सौ तिहत्तर kelvin का जो मान होगा उस kelvin के मान को हम कहेंगे क्या? परम शून्य तापमान। यानी कि जो संभव जो तापमान है, सबसे कम जो संभव तापमान है, उस सबसे कम संभव तापमान को कहते हैं परम शून्य तापमान। और दुनिया में इससे नीचे संभव तापमान अभी तक नहीं हुआ है, इसी कारण इसको क्या कहते हैं? परम शून्य तापमान कहते हैं। यानी कि आप कितना बताओगे? माइनस दो सौ तिहत्तर बताओगे। तो शून्य से माइनस दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड कम, तो यहां से हमारा सही जवाब होता। तो 15वें नंबर का क्वेश्चन आपको स्क्रीन से दिखाई दे रहा होगा, फटाक से इसका सही जवाब बताएं। देखें आप कमेंट बॉक्स में लिखें कि परम शून्य जो तापमान होता है, ये परम शून्य तापमान किसे कहा जाता है या क्या दर्शाता है।
तो जो सबसे कम संभव जो तापमान होता है ना, उस सबसे कम संभव तापमान को हम कहते हैं परम शून्य तापमान। सबसे कम संभव तापमान है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। इस दुनिया में सबसे कम संभव जो तापमान है वो है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। और जो सबसे कम जो संभव जो तापमान होता है उसे ही हम कहते हैं परम शून्य तापमान। तो यहां से हमारा सही जवाब क्या होता है देखिए बताइएगा। शून्य से दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड कम, बिल्कुल सही है। ए ऑप्शन यहां से इसका सही जवाब होता। शून्य से कम ही है, शून्य से जैसे हम कम की तरफ चलते हैं तो माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, यहां कभी ना कभी आया होगा माइनस दो सौ तिहत्तर। तो शून्य से माइनस दो सौ तिहत्तर की ओर चलने वाला, या आप बता सकते हैं कि शून्य से दो सौ तिहत्तर जो कम है उसी को हम परम शून्य तापमान कहते हैं। और परम शून्य तापमान क्या कहते हैं, जो संभव जो सबसे कम जो तापमान होता है उसको कहते हैं हम परम शून्य तापमान। तो पंद्रहवें का आप सही जवाब बता पाते हैं यहां से कौन सा, ए यहां से आपका सही जवाब होता। यदि आप लेक्चर में मेरे साथ अंत तक बने हुए होंगे तो सभी क्वेश्चन उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। और आगामी एग्जाम्स के रिलेटिव यदि आपको टॉपिकों को आगामी एग्जाम से रिलेटिव यदि आपको सामान्य विज्ञान के नोट्स प्राप्त करने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का लिंक दिया गया है, वहां बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ टॉपिक टू टॉपिक अरेंज किए गए नोट्स हैं, तो उनको भी आप प्राप्त कर सकते हैं। हजारों ने हजारों स्टूडेंटों ने उन नोट्सों को प्राप्त किया है, तो आप क्यों चूक रहे हो, आप भी एक बार उन नोट्सों को प्राप्त करें और अपनी तैयारी को एक नए मोड़ की तरफ लेके जाएं। दोस्तों इस सीरीज के अगले वीडियो में बहुत जल्द ही मुलाकात करने वाला हूं, बशर्ते रोजाना आप 10 बजे मेरे साथ क्लास में जुड़ जाइएगा। नेक्स्ट क्लास में फिर मिलता हूं, तब तक के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।